नमसकार दोस्तों मैं आप सवी का चेर परीशेत् दोस्तों पस्थित हूँ आप सवी की सेवा में एक बहधी महतोपून जानकारी को ले करके जीहां दोस्तों पीट को सुभा के समय में साफ करने का बेहतरिन तरीका जो कभी नहीं आप सुने होंगे अपना ये इनको और आप फायदा उठा सकते हैं यह है आज की जानकारी हमारी आप सभी के लिए क्या आप जानते हो कि वर्तमान के समय में जितनी भी परिशानिया यह वं बिमारी हो रही है उनमें से 90 प्रतिर्शत सिर्फ हमारे पेट के साफ नहीं रहने के कारण होती है मतलब कि आधी से ज्यादा बिमारी का कारण मातर पेट है लेकिन अगर इसी को साफ रखा जाए तो मानों की सभी तकलीफ हैं दूर हो जाएंगे आज के इस दोर में व्यस्त जिवन शेली और खान पान की गलत आदतों के कारण कई लोग पेट से समबंधित किसी न किसी रोग से पिडित होते हैं जैसे पेट में गैस बनना, ACDT, पेट में दर्द और जहलन होना इन सब के अतिरिक्त और एक परिशानी है जिसे कई लोग परिशान रहते हैं वो है पेट सही से साफ न होना जो कबजिकार रोग कहलाता है सुबह सवेरे अच्छे से पेट साफ होना हिल्दी होने की सबसे बड़ी निशानी होती है लेकिन समय के साथ इनसान की हर एक बात बदलती जा रही है फिर चाहें सोना, उठना, बैठना, बात, यहां तक की खान पान भी काफी बदल सा गया है समय की कमी कहें या व्यस्तता हम अपने खान पान का ध्यान नहीं रख पाते हैं जिस वज़ा से अपच की समस्या होने लगती है हमारा पेट सही ढंग से साफ नहीं हो पाता जो शरीर के लिए बहुत ही हानिकारक होता है इस वज़ा से जलन या डाकार जैसी समस्या होती है दरसल आज हम आपको पेट साफ करने के घरेलू उपाय बताने जा रहे हैं बता दें कि कुछ ऐसे घरेलू नुस्खे हैं जिनका उप्योग करके आप अपच जैसी समस्या से निजात पा सकते हैं आज आपको हम एक ऐसा तरीका बताने जा रहे हैं जिससे आप अपने पेट को सुबह के समय पूरी तरह से साफ कर सकते हो जिसके फायदे भी काफी चौकाने वाले आपको मिलेंगे गैस की दिक्कत से छोटकारा, किद्नी की समस्या को दूर करना, पाचन तंत्र मजबूत करना यह तीन फायदे तो लोगों को समाने बिमारी है जो हमने आपको बताया लेकिन इससे भी ज़्यादा लाव इस उपाय से मिलने लगते हैं आपको तो चलिए जानते हैं इसके बारे में पेट को साफ करने के चमतकारी को बायों को बारे में थोड़ा सा गर्म पानी सुबह के समय पेट को साफ करने के लिए गुनगुना पानी को पीना होता है आपको और उसके बाद थोड़ी देर हलन चलन करने से पेट एक दम साफ हो जाता है, यानि कि गर्म पानी पिएं और इसके बाद थोड़ा टहल लें अलसी के बीज, जी हाँ, अलसी के बीजों में काफी मात्रा में पोशक्ततो होते हैं, इसलिए रात को सोने से पहले दूद के साथ एक चमच अलसी का सेवन करें, जिससे सुबह पेट साफ हो जाएगा, इसके अतिरिक्त दूद के साथ आउलेखा सेवन करने से भी पेट स्वस् हो जाता है पेट साफ करने में अरंडी का तेल रामबान है रात को सुने से पहले थोड़ा अरंडी के तेल को एक गलास हलके गर्म दूद में मिलाकर पीने से अगली सुबह पेटा सानी से साफ हो जाता है निम्बू का रस शहद और काला नमक सुबह खाली पेट निम्बू का एक चमच शहद और थोड़ा काला नमक एक ग्लास गुनगुने पानी में मिलाकर सेवन करने से भी पेट साफ हो जाता है नारियल पानी भी पेट साफ करने में रामबान होता है रोजाना नारियल पानी सुबह खाली पेट पीने से पेट साफ हो जाता है अलसी के बीज एक ग्ल पाउडर का सिवन आपके लिए बहुत ही ज्यादा लाफकारी सावित हो सकता है दोस्तों सौफ खाने से गैस और पीट में जलन जैसी समस्याओं से निजात मिलता है इसलिए जब कभी भी खाएं खाने के बाद सौफ अवश्य खाएं कई बार ऐसा होता है कि हम न चाहते हुए भी ज्यादा खाना खालेते हैं तो जब कभी भी ऐसा हो छोटी इलाइची चबाले इलाइची में पाचन शमता काफी अधिक मातरा में होती है ये वाश्प शील तेल एवं पाचन विकार को दूर करने में सक्षम है इससे आप थोड़ी ही देर में खुद को हलका महसूस करन तो यही थी आज की ये जानकारी जिसके सहरे आप अपने आपको स्वस्थ रख सकते हैं दोस्तों अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहधिमा तो पून जानकारी को ले करके तब तक के लिए धन्यवाद नमस्कार दोस्तों